नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, कच्चा तेल कितना इम्पोर्टेंट होता है, इसकी कितना ये महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये दो कट्टर विरोधी देशों को भी एक ला, एक पास ला के खड़ा कर देता है इनडायरेक्ट वे में। आइए मामला क्या है बताता हूँ आपको और सबको समझाता हूँ। दोस्तों, दरअसल 2022 में रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध स्टार्ट हो गया था। जब यह युद्ध स्टार्ट हुआ तो इससे अंतर लेवल पे तेल की कीमतों में वृद्धि होने लगी, उसकी प्राइस हाइक होने लगी और साथ ही साथ रूस को ज़्यादा फंडिंग ना हो जाए इसलिए रूस के ऊपर अलग-अलग तरह के सैंक्शन लगा दिए गए, जिससे कोई देश रूस से उसका कच्चा तेल ना खरीदे और रूस को उससे कोई भी आमदनी ना हो, ताकि वो युद्ध को जल्दी से जल्दी ख़त्म कर दे, युद्ध ना लड़े। तो ये स्ट्रेटजी थी यूरोप की और अमेरिका की और जो पश्चिम के देश हैं उनकी। तो उन सब ने मिलकर रूस के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था। लेकिन हुआ इससे क्या, रूस ने रूस ने ये कच्चा तेल उन देशों को नहीं बेच पा रहा था, लेकिन ये भारत और चीन जैसे देशों को रूस ने खूब ऑयल बेचा। भारत ने तो इतना ऑयल खरीदा रूस से कि भारत अपनी ज़रूरतों का जो ऑयल खरीदता है उसमें नंबर वन था रूस बेचने में। सबसे ज़्यादा हम रूस से परचेस करते थे और फिर उसके बाद ईरान और दूसरे देशों से। तो दोस्तों, हुआ इसमें ये कि यूके यानी कि ब्रिटेन, ब्रिटेन ने सैंक्शन लगाया हुआ था और ब्रिटेन को भी कच्चे तेल की ज़रूरत थी। तो अब ब्रिटेन करता क्या, ब्रिटेन को भी तो ईंधन चाहिए अपने देश को चलाने के लिए। तो दोस्तों, ब्रिटेन भारत से खरीदता था रूसी तेल। अब वो कैसे खरीदता था, उसने तो खुद सैंक्शन लगाया हुआ था। दोस्तों, होता ऐसा था कि भारत रूस से पहले कच्चा तेल खरीदता था, फिर उस रूसी तेल को भारत रिफाइन करता था और उसको डीजल और जेट फ्यूल में कन्वर्ट करता था और फिर ब्रिटेन उस कन्वर्टेड फ्यूल को खरीदता था। अब ये सोचिए, इनडायरेक्ट तरीके से रूस के तेल को ब्रिटेन खरीद रहा था। अब ये समझ लीजिए कि टोटल इससे खैर भारत का भी फायदा हुआ है इसमें, और चार करोड़ दस करोड़ पाउंड का फ़ायदा हुआ है रूस को। मतलब ये कितना बड़ा अमाउंट है, बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और इससे भारत ने भी कमाया है, हमने भी इसमें रिफाइन किया और पैसे कमाए, जो कि बहुत अच्छी बात है। भारत ने लेकिन किसी भी पक्ष को नहीं स्वीकारा था, चाहे वो रूस का हो या यूक्रेन का हो, उसने किसी की भी साइड नहीं ली थी। भारत न्यूट्रल रहा है और भारत ने कोई इसमें सैंक्शन भी नहीं लगाया था रूस के ऊपर। भारत ने बल्कि डिस्काउंटेड रेट पे रूस से ऑयल ख़रीदा था। जब रूस से कोई ऑयल नहीं खरीद रहा था तो भारत सबसे आगे आया और उसने डिस्काउंट भी स्वीकार किया रूस से और उसके हम सबसे ज़्यादा खरीदने वालों में से एक हमारा भी नाम है। ये दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है, हमारे रूस से जो संबंध, जो रिलेशन है, बहुत ही ख़ास है और इसको और मजबूत भी बना के रखना चाहिए। तो दोस्तों ये सोचिए कि कोई भी परमानेंट दोस्त नहीं होता और ना ही कोई परमानेंट कोई दुश्मन होता है अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर। सोचिए जिस पर सैंक्शन लगाया उसी की चीज़ हम खरीदने लगे, दूसरे के लिए तो हम कह रहे हैं आप मत खरीदिए, लेकिन इनडायरेक्ट वे में खुद ही खरीद रहा है ब्रिटेन। तो दोस्तों ये रही न्यूज। आपको आप, दोस्तों कोई अपडेटेड न्यूज आती है इसमें तो मैं एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। धन्यवाद। दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।